है गाईज वेलकम तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे लूप्स की कि हम लिस्ट के अंदर लूपिंग कैसे कर सकते हैं तो पहले बात करते हैं फोर लूप कि हम लिस्ट और फोर लूप एक साथ कैसे यूज़ करेंगे तो list और for loop use करना काफी simple है देखिए कैसे use करेंगे for एक मैं variable ले ले लेता हूँ fruit in fruits ये देखिए ये variable आप कुछ भी लेखते हैं i, j, k बट यहाँ पर मैं fruit ले रहा हूँ क्योंकि मिले को fruit सही लग रहा है in fruits बस आपको ऐसा करना है for fruit in fruits उसके बाद print fruit इससे क्या होगा देखिए जब ये लूप पहली बार चलेगी तो इस fruit नाम के variable में क्या होगा? Orange तो orange प्रिंट हो जाएगा जब ये दूसरी बार लूप चलेगी तो क्या प्रिंट होगा? apple जब दूसरी बार लूप चलेगी fruit में क्या होगा? apple तो apple प्रिंट होगा तिसरी बार लूप चलेगी fruit में क्या होगा? peer तो peer प्रिंट होगा चोथी बार banana print होगा और फिर kiwi तो अब मैं इसको run करके देखता हूँ तो पहले बार को क्लियर करता हूँ और इसको मैं run करता हूँ यह देखिए orange apple pear banana kiwi तो यह थी for loop for loop काफी simple है for loop में आपको ध्यानी रखना indexing का, position का कुछ ध्यानी रखना आपको simply for loop लगानी है बहुत simple अब बात करते हैं while loop की मैं while loop नहीं use करता list के साथ मैं हमेशा for loop यूज करता हूँ but मैं आपको while loop बताता हूँ कैसे लगती है while loop में सबसे पहले i की value initialize करते हैं 0 i, j के fruit कुछ भी ले सकते हैं आप यहाँ पे, 0 क्यों क्योंकि जो list की पहली item की position है वो है 0, उसके बाद while i less than length of fruit तो हम हम इसकी length calculate कर सकते है strength की तरह कि हमारी list में कितने items है वो हम किसे calculate करेंगे length function से उसके बाद print fruit कौन सी position पे fruits जो i x position पे है उसके बाद i में कर देंगे 1 plus अब इसको run करके देखते हैं तो यह देखे orange apple pair बनाना की भी तो मैं while loop का भी यूज नहीं करता अगर आपको while loop पसंद आप यूज कीजिए बट मैं हमेशा for loop यूज करता हूँ क्योंकि for loop का काफी clean syntax है i hope आपको इस video पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो please like कीजिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो please subscribe कीजिए और इस video को अपने दोस्तों के साथ share कीजिए and thank you for watching this video हुआ